हेलो गुड़ मॉर्निंग ओल अफ यू सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार अवरा नमस्कार दोस्तों मैं लेकर आज इरूं डेली करंट अपिर्स जी के आज 28 मार्च 2020 के करंट अपिर्स के हम बात करते हैं साथियों डेली करंट अपिर्स आपके लिए अत्यार्ट मैतोपोर्ण है साथियों यदि आपने हमारा चैनल सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब करें और बैल आइकन दवाना ना बोले इसका लावा यदि आप राजिस्तान जी के और मेकेनिकल इंजिनेरि तो उसके लिए अनकेडमी अप पर मुझे फोलो कर ले अनकेडमी अप पर फोलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथियों शुरू करते हमारा MCQ करंट अफेर्स जी के कौसन संक्या फर्ष्ट से कोरोना वाइरस के बढ़ते खत्रे के बीच किस राज्य सरकार ने COVID-19 और अस्पताल बनाने की गोशना की है ओप्शन E. राजस्तान सरकार ने, ओप्शन B. ओडिसा सरकार ने, ओप्शन C. दिल्ली सरकार ने, ओप्शन D. मध्यप्रदे सरकार ने साथियों इस समय कोरोनो वायरस ने माहमारी का रूप ले रखा है तो ओडिसा की सरकार ने 1000 बैड का अस्पताल बनाने की गोशना किये जो की कोरोनो वायरस के बढ़ते खत्रे के बीच इन्होंने इस प्रकार की गोशना किये इस अस्पताल को बनाने के लिए ओडिसा सरकार, कॉर्पोरेट और मेडिकल कोलेज जो ने एक तिरी पक्षे समझोते पर हस्ताक्षन किया है तो इसका राय टान सुर है, ओप्सन भी ओडिसा सरकार Next, कॉसन सग्याद 2 Ministry of Commerce and Industry के कौन से विभाग ने कोरोना लोकडाउन के समय जरूरी चीजों की डिलिवरी और उनके ट्रांस्पोर्ट को चेक करने के लिए कंट्रोल रूम बनाया है ओप्सन A, Department of for Promotion and Industry and Internal Trade ओप्सन B, State Trading Corporation ओप्सन C, India Trade Promotion Organization ओप्सन D, PEC Limited साथ यो, कोरोना वाइरस के लिए प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने 21 दिन का लोकडाउन यानि की 14 अप्रेल तक लोकडाउन घोशित किया है तो इसके लिए लोकडाउन के समय जरूरी सामान के ट्रांस्पोर्ट और डिलिवरी यानि की काला बजारी ना हूँ काला बजारी को रोका जाए, निजी इस तरकी किसी भी तरह की दिक्कतों को सौल किया जाए उनके सौलूसन के लिए Department for Promotion of Industries and Internal Trade ने एक कंट्रोल रूम विक्सित किया है तो इसका राइट आनस्वर आप्शन है Department for Promotion and Industry and Internal Trade Next, कोसन संक्या 3 हुआ माताओं की साहता लेने की योजना है, ताकि उनके बच्चों को हर पिरकार की खेल गती वीदियो के लिए प्रोटसाइट किया जा सके, इस सामाजिक नवाचार को एक नई दिसा प्रदान करने है तो खेल, मैला और बाल विकास सहीच साथ विबागों ने कारे करना क्या चार, केंद्रिय वितमंत्री निर्मला सीतरामन ने कोरोना वाइरस से प्रभावित अर्थवेस्ता और गरीबों की मदद के लिए कितने लाग करोड रुपे की पैकेज की गोशना की है, इसका राइट आनस्वर है, ओप्शन बी एक पॉण सतर लाग करोड रुपे की गोशना, वितमंत्री निर्मला सीतरामन ने कोरोना वाइरस से प्रभावित अर्थवेस्ता और गरीबों की मदद के लिए की है, वितमंत्री सीतर अमन ने काया कि सरकार लोकडाउन के बाद से लगातार लोगों की मुश्किलों को कम करने में लगी हुई है, वितमंत्री ने काया कि प्रदान मंत्री गरिब कल्यार अन्योजना से 80 करोड लोगों को सस्ते दर पर अनाज मिलेगा, इसके अलावा कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए 50 लाग रुपे का इंसुरेंस कवर देने की गोशना की है जिसे लगबग 20 लाग करमचारियों को फायदा मिलेगा नेक्स्ट कॉसन सग्या पांच बीस बार ग्रेंड इसलेम जीतने वाले किस खिलाडी और उनकी पत्नी ने कोरोना वाइरस से लोगों की सायता के लिए 7 करोड 78 लाग रुपे दान किये है उप्सन नोवाग जोकोविच उप्सन भी राफेल नडाल उप्सन सी रोजरर फैडर उप्सन डी इनमे से कोई निए बीस बार ग्रेंड सिलेम जीतने वाले खिलाडी रोजर फैडर और उनकी पत्नी ने कोरोना वाइरस से लोगों की सायता के लिए 7 करोड 78 लाग रुपे दान किये है लगबग 8 करोड रुपे इसका राय टांसर है उप्सन सी रोजर फैडर इसका लावा खेल जगत से बारत की पीवी सिंदु ने 10 लाग रुपे और बांगला देश की किरकेट टीम ने आदे महीने की सेलरी दान देने की गोशना की है नेक्स्ट कोशन सक्याच्छ है पदम विभुसन से सम्मानित और बहुमकी प्रतिवा के धनी किस प्रसिद भारतिय चित्रकार का चौराण में साल की उम्र में निदन हो गया है उप्सने 37 गुजराल उप्सन B वासुदेव कामत उप्सन C 27 नाइक उप्सन D नंदलाल बॉस साथियो भारत के पूर्वे प्रदान मंत्री इंद्र कुमार गुजराल के छोटे भाई 37 गुजराल का 84 में साल की आयो में निदन हो गया है उनका जनम 25 दिसम और 1925 को बेटिस इंडिया के जेलम जोकी अब पाकिस्तान में वाँ पर हुआ था इसका राइट आंसर है ऑप्सन है 37 गुजराल इसके अलावा भारत सरकार ने 37 गुजराल को उनके उतकर्ष्ट योगदान के लिए कला के छेत्र में उतकर्ष्ट योगदान के लिए सन 1909 में में उनने पदम व्यूपुशन से सम्भानित किया था तथा इसके अलावा 37 को कला का राष्टे पुरुष्कार तीन बार प्राप्त हो चुका है नेक्स्ट कोशन से क्या साथ कोरोना वाइरास के चलते केंदर सरकार ने 3 पिलाई फेस मास्क की कीमत 30 जून तक कितना रुपय तै की है अप्सन ए 15 रुपे अप्सन B 16 रुपे अप्सन C 17 रुपे और अप्सन D 18 रुपे दोस्तों बढ़ती मांग को देखते हुए और फेस मास्क की कमी के चलते और काला बजारी के चलते सरकार ने कदम उठाया है कि सरकार ने कदम उठाया है कि 3 पिलाई फेस मास्क की कीमत सोड़े रुपे कर दी जाए 30 जून तक तो इसका राय टांस वरे अप्शन भी सोड़े रुपे है साथ यो कोरोन वाइरस खत्रे को देखते हो सरकार ने मास्क और हैंड सेनिटाइजर को जरूरी उत्पादों की लिस्ट में सामिल कर लिया है नश नेक्ष्ट कोशन संचा आठ आध्यात्मिक संगठन ब्रह्मा कुमारी संस्ता की किस मुख्य प्रसासिका का निधन हो गया है ओप्शन दादी जान की ओप्शन भी दादी को सलिया ओप्शन सी दादी रानी ओप्शन डी लश्मी राय आध्यात्मिक संगठन ब्रह्मा कुमारी संस्ता की मुख्य प्रसासी का और स्वच बारत मिसन की ब्रांड एमबेस्टर राज योगिनी दाधी जानकी का निधन हो गया है option age right answer दाधी जानकी दाधी जानकी के बारे में बात की जाए तो दाधी जानकी 104 साल की थी राजयोगीनी दादी जानकी ने 21 साल की उम्र में ये आध्यात्मिक पत्व पर चलने का निर्णे ले लिया था उन्होंने माउंट आभू के गलोबल होस्पिटल में अन्तिम सास ली और दादी जानकी को Most Stable Mind in World का खिताब मिल चुका है Next, questions again 9 RBI Reserve Bank of India ने रेपो रेट ब्याज़दर में 5.5-15% से गटा कर कितने फिस्दी कर दिया है Option A 3.40% Option B 4.40% Option C 4.90% Option D 5.20% दोस्तो, Coronavirus के चलते हैं Lockdown है 21 दिन का Lockdown है 14 अप्रेल तक इससे अर्थवयस्ता की गतिवीदियों पर गहरा असर पढ़ रहा है यानि की आर्थिक गतिवीदियां बदल रही है जिसके चलते हुए रेज़़बैंक के गवर्नर सक्तिकान दास ने ब्याज़दरों में 0.75% की कटोती का एलान किया है जिससे ब्याज़दर 5.15% से गटकर 4.40% हो गई है नेक्स्ट क्वेशन संक्या 10 और आज का हमारे करेंट एपेश का लास्ट क्वेशन विश्वे रंगमच दिवस वर्ल्ड थेटर डे प्रती एक साल निम्न मैंसे किस दिन मनाया जाता है ओप्शन E 27 मार्च को, ओप्शन B 20 जन्वारी को, ओप्शन C 10 मार्च को और ओप्शन D 12 अप्रिल को दोस्तों विश्वे रंगमच दिवस उत्सव एक ऐसा दिन है जो रंगमच को समर्पित है विश्वे रंगमच दिवस की स्तापना 1961 में इंटरनेशनल थेटर इंस्ट्यूट द्वारा की गई थी ये दिवस इसलिए भी मैत्तोपूर्ण है क्योंकि इसका आयजुन मैत्तोपूर्ण क्यों है क्योंकि अंतराश्वे रंगमच का संदेश है जो विश्व के किसी जाने माने रंगकर्मी द्वारा रंगमच और सांती की संस्कृती विशे पर उसके विचारों को व्यक्त करता है और हर साल विश्व रंगमच दिवस 27 मार्च को मनाया जाता है तो option is right answer 27 मार्च और यह जो दिन है दुनिया बर में थेटर का लाके मैत्यों के प्रती लोगों में जागरुपता पैदा करने के लिए मनाया जाता है तो साथियो यह था हमारा करेंट है पिरस जी के वीडियो आपको अच्छा लगेगा एक बार वीडियो देखिए और अच्छा लगे तो लाइक करिए, सेर करिए, सब्क्राइब करिए और जो भी आपका क्वेरी जो भी कॉस्टन दे कमेंट करिए साथी बैल आइकन यान की गंटा दबाए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे एक इंपोर्टेंट ये भी है कि वीडियो का पीडियो डाउनलोड कर सकते हैं पीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा थैंक्यू सौमच, धन्यवाद, इस्टे होम, इस्टे सेब कोरोना वाइरस मामारी के चलते हुए गर पर रहे, सुरक्षित रहे आपका दिन सुबह